कैसे हो आप सब? आज के वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन होती है। तो आज हम पढ़ेंगे भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन, इन दोनों में क्या अंतर होता है। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही simple तरीके से इसको समझेंगे। तो सबसे पहला हमारा आता है कि भौतिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन क्या होता है? तो ये रिवर्सिबल होता है। इसको एक सिंपली भाषा में हम कह सकते हैं रिवर्सिबल। रिवर्सिबल जो हमारा भौतिक परिवर्तन होता है ये कैसा होता है? रिवर्सिबल होता है। और जो हमारा रासायनिक परिवर्तन यानी केमिकल जो रिएक्शंस होते हैं, चेंजेस होते हैं, वो नॉन रिवर्सिबल होता है। रिवर्सिबल ये क्या हमारा होता है? ये नॉन रिवर्सिबल होता है। तो सिंपली हम क्या कह सकते हैं, जो हमारा भौतिक परिवर्तन होता है वह रिवर्सिबल होता है, यानी कि उसे हम या जो चीज़ें जो चेंजेस हुए हैं उसको हम पुनः प्राप्त कर सकते हैं। इसको हम इस तरह से भी दिखा सकते हैं। ये हमारा चिन्ह हो गया, ये क्या है, यानी कि अगर इससे हमने ये कुछ बनाया हुआ है तो इससे हम इसको फिर से प्राप्त कर सकते हैं। जबकि ये हमारा क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन, ये नॉन रिवर्सिबल होता है। इसको हम इस चिन्ह से दिखाते हैं, यानी कि हमने इसको ऐसे कर लिया, ये कुछ हमने प्राप्त कर लिया, वो हमें नहीं फिर दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। जैसे हम इसमें कुछ आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताते हैं, जैसे हमारे डेली लाइफ में यूज होने वाला, जैसे हमने क्या किया, पानी से हमने क्या कर दिया, बर्फ़ को बना दिया, तो ये हमारा क्या होता है, रिवर्सिबल होता है। पानी से हमने बर्फ़ बनाया, उसके बाद हम क्या करेंगे, बर्फ़ को फिर पानी में चेंज कर लेंगे। इस तरह से अगर हम यहाँ पे दूध से हमने दही को बना दिया, दूध से हमने दही को बना दिया, फिर हम दही से दूध को प्राप्त नहीं कर सकते, यानी क्या, ये नॉन रिवर्सिबल है। इसी प्रकार से और सबसे ज़्यादा हम कंफ्यूज होते हैं मोमबत्ती का जलना। मोमबत्ती का दो तरह से हम यूज कर गला सकते हैं, या तो मोमबत्ती को हम गला सकते हैं या तो जला सकते हैं। अगर हमने मोमबत्ती को जला दिया तो ये हमारा कैसा होगा, मोमबत्ती को अगर हमने जला दिया तो हम दोबारा मोम को प्राप्त नहीं कर सकते। तो मोम का जलना जो आता है वो हमारा किस में आता है, वो रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि हमने मोम को जला दिया अगर तो उसे हम प्राप्त नहीं कर सकते। अगर मोम को गला दिया गया, मोम का गलना, ये हमारा कौन सा रिएक्शन हो गया, तो ये हमारा भौतिक रिएक्शन हो गया। इसको आप ध्यान दीजिएगा, मोम का गलना अगर कहीं है तो वो भौतिक परिवर्तन है, यानी कि वो physicalchanges है। अगर हमने क्या कर दिया, मोम को जला दिया तो वो chemicalchanges आएंगे, यानी केमिकल रिएक्शंस होगा, यानी मोम का जल जाना। ठीक इसी प्रकार से जैसे हमने क्या किया, लोहे को गला दिया, किसी भी चीज़ को हमने क्या कर दिया, या लोहे को, लोहे का गलना, ये हमारा क्या है, भौतिक परिवर्तन है। अगर हमने, अगर लोहे में जंग लग जाता है तो हम क्या करेंगे, अगर लोहे में जंग लग गया तो उसे हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं, लोहे में जंग लगना, ये हमारा क्या है, रासायनिक परिवर्तन। इसी प्रकार से हमने बहुत ही आसान तरीके से समझा। इसको हम बहुत ही simple भाषा में क्या सक-, कह सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन जो होता है रिवर्सिबल होता है, और जो रासायनिक परिवर्तन होता है वो नॉन रिवर्सिबल होता है, यानी कि इसे हम दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते। जैसे दूध से दही का बनना। अब एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे हम क्या करते हैं, कपूर को जलाते हैं, कपूर का जलना, तो हम कपूर का अगर जला देते हैं तो उससे हम फिर दोबारा कपूर प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये हमारा क्या हुआ, ये रासायनिक परिवर्तन हुआ। अगर हम कपूर का ऊर्ध्वपातन करते हैं, यानी कि कपूर को डायरेक्ट हम गर्म करते हैं और वो उसको हम ऊर्ध्वपातन के थ्रू फिर से उसके कपूर को प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह का जो रिएक्शन हुआ वो भौतिक परिवर्तन हुआ। इस प्रकार से आप बहुत ही simple तरीके से समझ सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन क्या होता है और रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.